नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल YOGA Education India में। विद्यार्थियों, जैसा कि आप UGC NET JRF परीक्षा प्रश्न पत्र को व्याख्या सहित हल कर रहे हैं, तो बगैर स्किप किए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। आप योग से related B M A Y C B आदि किसी भी प्रकार का कोर्स कर रहे हैं, उन सभी में यह वीडियो काम आने वाला है। ये क्वेश्चन सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से समझिएगा। तो चलिए समझते हैं। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करें और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही विकल्प चुनें। सूची वन दी गई है, सूची टू दी गई है। सूची वन में अभ्यास बताया गया है, सूची टू में परिणाम बताया गया है। तो सूची वन में देखिए, ए अपर वैराग्य, बी क्रिया योग, सी पर वैराग्य, डी असंप्रज्ञात समाधि। परिणाम देखिए, वन असंप्रज्ञात समाधि, टू कैवल्य, थ्री क्लेश तनुकरण, फोर संप्रज्ञात समाधि। अब ये तो हो गई ए बी सी डी क्रम संख्या ये। उसके बाद आपको मैच करना है, इस इन सब में मैच करना है। और यह देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन में सिलेक्ट करना है ए बी सी डी, इस तरह आपको सेलेक्ट करना है और मैच करके मैं आपको बताऊंगी। इसको आप स्वयं से ध्यान से स्वयं से वीडियो को रोकें और पढ़ें और अपनी तैयारी करें। उसके बाद मैं बताती हूँ जस्ट। चलिए अब मैं बता दूं मैच करके। अपर वैराग्य संप्रज्ञात समाधि कहाँ पर है? फोर। क्रिया योग थ्री, क्लेश तनुकरण, पर वैराग्य असंप्रज्ञात समाधि, पर वैराग्य असंप्रज्ञात समाधि कहाँ पर है? वन। और असंप्रज्ञात समाधि कहाँ मैच करेंगे? कैवल्य। ठीक, तो इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी। ठीक, यानी जैसे ये होता है, आप कैसे मैच करेंगे? ए का कहाँ से मैच करेंगे? तो यहाँ पर फोर हो गया, इस तरह इसको देखा जाता है। और फिर क्रिया योग को कहाँ से मैच करेंगे? थ्री से, तो यहाँ पर थ्री हो गया। पर वैराग्य को कहाँ से मैच करेंगे? वन से। फिर ये असंप्रज्ञात समाधि टू से, तो इस प्रकार से सेलेक्ट किया जाता है। चलिए आपने अच्छे से समझा होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें भी मैच करना है आपको, ध्यान से समझिएगा। सूची वन में देखिए, ध्यान योग समाधि ए, नाद योग समाधि सी, रसानंद रसानंद योग समाधि डी, लय सिद्धि समाधि। अब सूची टू में देखिए, खेचरी मुद्रा द्वारा, टू यौन मुद्रा, थ्री शांभवी मुद्रा, फोर भ्रामरी मुद्रा। अब A C D A B C D क्रम संख्या है इसकी, ये जो है, और ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। तो चल चलिए देखते हैं, मैच करते हैं।
विद्यार्थियों चलिए अब मैं बताती हूँ। ध्यान योग समाधि शांभवी मुद्रा और नाद योग समाधि भ्रामरी मुद्रा, ठीक। रसानंद योग समाधि खेचरी मुद्रा, लय सिद्धि समाधि योनि मुद्रा। अब देखिए ए का थ्री है किसी में, सी में है, ठीक। नाद योग समाधि भ्रामरी में फोर, और फिर सी का रसानंद योग समाधि खेचरी मुद्रा, ठीक, वन है, और लय सिद्धि समाधि टू। तो किस प्रकार से सही, कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी, ठीक, आपने अच्छे से समझ लिया। नेक्स्ट, अब चलिए इसमें भी आपको मैच करना है, ध्यान से समझिएगा, इससे बहुत ही विद्यार्थियों इम्पोर्टेंट हैं सभी क्वेश्चन। चलिए समझते हैं। सूची वन में Anderson, B Gardner, Sternberg, D Ceci. सूची टू में बहुबुद्धि लब्धता का सिद्धांत, बुद्धि का सिद्धांत, बुद्धि का जैव परिस्थितिकीय सिद्धांत, बुद्धि का त्रिन त्रितंत्रीय सिद्धांत, ठीक, त्रितंत्रीय सिद्धांत। अब देखें वैसे ही इसमें भी सेलेक्ट करना है, इसको आप स्वयं से पढ़ें, दिमाग लगाएं आप स्वयं, उसके बाद मैं आपको सेलेक्ट करके बताती हूँ। चलिए मैं बता दूँ, एंडरसन, एंडरसन विद्यार्थियों बुद्धि का सिद्धांत तो कहाँ पर है? टू। गार्डनर बहुबुद्धि लब्धता का सिद्धांत कहाँ पर है? वन। स्ट्रैंडबर्ग कहाँ, स्टैंडबर्ग यानी बुद्धि का त्रितंत्रीय सिद्धांत कहाँ पर है? फोर। सेसी एक बचा यहाँ मैच कर दें, बुद्धि जैव परिस्थिति किए सिद्धांत। इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन राइट होगा? ऊपर मैंने आपको समझाया है ए, ठीक। नेक्स्ट, चलिए इसमें भी मैच करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है यह वीडियो, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है। सूची वन में देखिए विटामिन बी, एक सेकंड, यहाँ पर है vitamin B one, vitamin B two और विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक, और विटामिन बी थ्री, ये ध्यान रखना।
विटामिन बी वन, ठीक, vitamin B two, vitamin B twelve, vitamin B three. अब सूची टू पर तरफ देखिए, pellagra, beri beri, angular stomatitis, megaloblastic anaemia, ये हो गए रोग, ये हो गए विटामिन बी की। और विटामिन बी के विषय में बहुत विस्तृत समझना चाहते हैं तो मैंने मानव शरीर रचना एवं क्रिया विज्ञान पर वीडियो बना रखे हैं, आप वहाँ पर देख लीजिए। चलिए मैच करें आप, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। तो मैं बता दूँ आपको मैच करके, विटामिन बी वन, ये है vitamin B one beri beri, तो two, vitamin B two angular stomatitis, तो कहाँ पर है थ्री, ठीक, ये है थ्री। और vitamin B twelve megaloblastic anaemia, तो सी फोर। और vitamin B three pellagra, pellagra ये ग्रा होगा, ठीक। इसमें टाइपिंग मिस्टेक हो गई, कुछ मिस, मिस हो गया था, लेकिन आप थोड़ा मैनेज कर लीजिए। अब इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन राइट होगा, तो भी राइट विद्यार्थियों डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट, इसमें भी आपको मैच करना है। सूची वन में देखिए, मोटापा, सर्वाइकल स्पाइनल आइस आइसिस, ओहो स्पंडलाइट्स, सर्वाइकल स्पाइंडलाइसिस, स्पाइनलाइसिस, ठीक, इस तरह लिखा जाएगा। सर्वाइकल सर्वाइकल स्पाइंडलाइसिस, मधुमेह, गर्भावस्था। और सूची टू में भुजंगासन, तितली आसन, नौकासन, अर्धमत्स्येंद्रासन। अब ये तो हो गया क्रम संख्या, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। चलिए मैं आपको बता दूँ, आप पहले सिलेक्ट करें फटाक से।
तो मोटापा में कौन सा आसन कारगर है? नौकासन three. Cervical spondylitis, cervical spondylosis तो भुजंगासन वन। मधुमेह आत्मंद्रेशासन और गर्भावस्था तितली आसन। तो इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? तो बी राइट आंसर। नेक्स्ट, सूची वन नेति धौती बस्ती त्राटक। सूची टू तंद्रा रोग, जातरुर्ध रोग, श्वास रोग, तंद्रा रोग। ऑप्शन यहाँ सेलेक्ट करें, मैच करें जल्दी फटाक से, तब तक मैं मैच करके आपको बताती हूँ। पहले आप करें, चलिए मैं बताती हूँ। नेति जातरुर्ध रोग टू, यानी दाढ़ के ऊपर वाले रोग सभी दूर होते हैं नेति क्रिया से। धौती से श्वास रोग, बस्ती से गुल्म रोग, बस्ती से विद्यार्थियों, और ये एक सेकंड, यहाँ पर जो ये तंद्रा है यहाँ पर गुल्म रोग रहेगा, तो फोर गुल्म रोग और त्राटक तंद्रा रोग स्वस्थ होते हैं इससे। तो इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन राइट होगा? Option D correct. नेक्स्ट, इसमें भी मैच करना है आपको। व्याख्यान विधि, समूह चर्चा विधि, प्रदर्शन विधि, निर्देशित अभ्यास विधि। सूची टू में कौशल, गृह कार्य, औपचारिक शिक्षण, समाधान। कूट में आंसर आपको देना है, ये ध्यान रखना है। चलिए अब मैं बता दूं आपको। व्याख्या विधि औपचारिक शिक्षण होता है थ्री से। समूह चर्चा विधि समाधान फोर। प्रदर्शन विधि कौशल, निर्देशित अभ्यास विधि गृह कार्य। इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन राइट होगा? आपने फटाक से पकड़ लिया होगा, सी राइट आंसर। नेक्स्ट, ध्यानम निर्विषयम मनः का संबंध किससे है? ब्रह्मसूत्र से, सांख्य सूत्र से, न्याय सूत्र से, योग सूत्र से। जल्दी से आप सेलेक्ट करें, तब आप, तब मैं बताती हूँ आपको। तो विद्यार्थियों, सांख्य सूत्र से, बी से। विद्यार्थियों, ध्यानम निर्विषयम मनः का संबंध सांख्य सूत्र से है। सांख्य सूत्र के अनुसार ध्यान मन का विषय रहित हो जाना, ठीक। स्वामी दयानंद सरस्वती के अनुसार जिसमें मन निर्विषय हो जाए उसी का नाम ध्यान है, और यह ध्यान नहीं समाधि का लक्षण है। अब समाधि और सुषुप्ति के भेद को दिखाते हैं, ठीक। चलिए अगला समझते हैं। सूर्य चंद्र सौर्यगो जीवात्मा परमात्मनो का वर्णन निम्नलिखित में किसमें है? ए मैत्रेयायन उपनिषद, बी कठोपनिषद, सी योग शिखोपनिषद, डी कैवल्य उपनिषद। तो जल्दी से सेलेक्ट करें, यानी सूर्य चंद्र सूर्य योग जीवात्मा परमात्मनो, तो सी यानी योग शिखोपनिषद। विद्यार्थियों, ऐसा योग शिख उपनिषद है नहीं अपने नेट में, लेकिन फिर भी दूसरे अदर कोर्सों में है, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए अगला समझते हैं। ईशोपनिषद के अनुसार साधक कब शोक व मोह रहित हो जाता है? ए सब प्राणियों के प्रति दया भावना से, बी सब मनुष्यों से प्रेम करने पर, सी सब मनुष्यों के प्रति करुणा भावना से, सब प्राणियों के प्रति आत्मभाव आत्मभावना से। तो जल्दी सेलेक्ट करें। तो सेलेक्ट कर लिया होगा डी, सब प्राणियों के प्रति आत्मभाव से। विद्यार्थियों, ईशोपनिषद के अनुसार साधक तब शोक व मोह रहित हो जाता है जब सब प्राणियों के प्रति आत्मभाव की भावना होती है। तो आशा करते हैं आपने अच्छे से समझ लिया होगा।
जहाँ कहीं ना समझ में आए दोबारा से कमेंट बॉक्स में पूछें, मैं आंसर देने का प्रयास करूँगी। स्वयं देखना तथा दूसरे बच्चों को ज़रूर शेयर करना और नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। और ये वीडियो कैसे आप किस प्रकार से आप आपको इन वीडियो से उपलब्धि प्राप्त हो रही है, अपने अनुभव ज़रूर शेयर करना। धन्यवाद विद्यार्थियों।